नमस्का दोस्तों आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है Study in Romania जो की एक शेंगन कंट्री है तो आज की वीडियो के अंदर मैं Romania में General Study के बारे में डिसकस करूँगा जिन बच्चों की डेसिनेशन Romania शेंगन कंट्री जो की एक बहुत ही एकनॉमिकल कंट्री है फार हाय स्टेडियो के लिए उनके लिए इस बेरी वेरी लुक्रेटिव वीडियो है इवन जिन बच्चों ने अपना Romania में अड्मिशन अपने लेवल पर जा अनदर कंसल्टेंटों के थूँ अपलाई किया हुआ है तो उनके लिए भी इस बेरी इंपोर्टिव वीडियो अगर आपके रिजल्ट्स टेकलेड हो चुके हैं तो रिजल्ट्स अगर आपके नेक्टिव आई हैं आपका ड्मिशन नहीं आया है जहां आपका ड्मिशन आचुका है आप फ़र्दर कोई असेशन्स चाते हैं Crown Immigration के तूँ तो आप हमे अचिस संपर कर सकते हैं बज़र further assistance क्या है कि आप अपना रुमानिया का study visa apply करवाना चाहते हैं तो रुमानिया का study visa apply करने से पहले क्या precautions लेने है crown immigration आपको इसमें पूरा guide करेगा Even अगर आप रुमानिया की interview preparation चाहते हैं क्योंकि रुमानिया embassy भी जहांपर students की interview लेती है उसके tips भी provide कर सकते हैं क्योंकि रुमानिया में हम number of students को पढ़ने के लिए भेजते हैं अगर आपने रुमानिया में पढ़ने के लिए जाना है तो हमारी दो dedicated playlist हैं study in Romania, success stories of Romania दोनों के link मैंने description box में लगाए हैं बहां जाकर हमारी रुमानिया की number of videos वाच कर सकते हैं इवन इस साल हमारे I think so MBBS के 22 students हैं उसकी वीडियो भी मैंने एक दोने दिन पहले बनाई थी अगर आपने वो भी वीडियो देखनी है तो उस playlist में देख सकते हैं कितने बच्चों का admission आया कितने का नहीं है MBBS और BDS का तो आज की date में total हमारे पास 16 बच्चे specially रुमानिया जनल स्टडी के लिए रिजस्टर थे जिन्होंने बहां पर bachelor master करने के लिए जाना है डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम में इवन दो तिन बच्चे प्रिपेटरी प्रोग्राम के लिए विए एंट्रस्टर थे क्योंकि उनका बहां से क्या कह रहे हैं के admission direct नहीं आ रहा था तो प्रिपेटरी कौन से बच्चों को लगता है प्रिपेटरी अप्लाई करने से पहले क्या precautions लेने हैं चाहिए इवन एक दो बच्चों के हम स्टिल result वेट कर रहे हैं कौन से बच्चों के जिन्होंने बहां पर entire study free के लिए apply किया हुआ था क्योंकि Romanian government भी अपने साल में एक बार portal open करती है जो बच्चे रुमानिया में जाकर free of course study करना चाहते हैं Romanian language में उसमें भी हमने कुछ बच्चों के apply कियो हैं उनके results अभी तक आए नहीं हैं जब उनके results भी आएंगे उसके बारे में भी मैं अपनी coming वीडियो में बताऊँगा अभी देखिए जे 16 बच्चे थे 16 में से ये लेकर चलिए कि 7 बच्चों को हमारे admission confirmed मिल चुके हैं बैचलर वाले भी हैं मास्टर वालें की भी हैं और 2 बच्चों के admission reject भी हुए हैं अभी rejection के बाद उनके लिए further कोई option नहीं है रुमानिया में तो ये है कि selection भी है, rejections भी है everywhere, admissions में भी और वीजा में भी अभी जिनकी rejection हुई हैं उनके लिए द्वारा रुमानिया में कोई options नहीं हैं उसके पीशे बहुत बड़े reasons हैं, reasons क्या हैं, इस साल रुमानिया ने शेंगन में आने के बाद महां की universities ने, as well ambassadors ने, अपने system को change किया है, तो जिनके rejections हुए हैं, हमें अभी पता चल जाएगा, जब आरा कोई नया student हमारे साथ registered होता है, कि मैंने रुमानिया जाना है, तो हम वो proper precautions लेते हैं, कि ये वाली profile time waste करेगी रुमानिया के उपर, इनका admission कभी भी बहां से आएगा नहीं, तो even कुछ बच्चों के, अभी भी I think 6-7 बच्चों के results pending पड़े हुए हैं, क्योंकि कुछ universities ने अभी तक अपने results declared नहीं किये हैं, ये रुमानिया के admissions, जो ministry का invitations आता है, इस type का university वहाँ पर आपकी mail के उपर भेजती है, ये हमने copy निकाली थी, उसके उपर कुछ तीजें लिखी हुई है, हमने अपने hand से बैसे पर, लेकिन for the purpose of visa, वो proper print निकाल कर हम उनकी file के साथ, बच्चों के साथ लगाएंगे, इंटरस्टिंग चीज क्या है, बच्चे वहाँ पर data sciences जैसे program, artificial intelligence जैसे program, MBA जैसे program, supply chain management जैसे program करने के लिए जा रहे हैं, फेजियो थ्रैपिस में बच्चे वहाँ पर जा रहे हैं, nursing करने के लिए जा रहे हैं, जिनकी piece, अब ये surprise होगा, इंडियन रुपीस धाई लाग से पर जाट है, इंडियन रुपीस धाई लाग से स्टार्ट है, और बहाँ की leading university है, public universities है, रेनौर्ड universities है, और oldest से oldest universities है, जो जे जनल स्टेडिस के लिए बच्चे जाते हैं, apart from MBBS, MBBS की फीज बहाँ पर, approximately 7 लाग से लेकर 8 लाग पर येर की है, लेकिन जनल स्टेडिस जैसे आपने बैचलर किसी भी स्ट्रीम में करनी हैं बेजनस में आपने करनी हैं एपने करनी हैं कुछ अनदर भी मेडिकल के प्रोग्राम करने हैं बीडियेस को छोड़के तो उनकी पीज घाई लाग से स्टार्ट होकर मैक्समम तीन साधे तीन लाग से जादा नहीं हैं और से ट्रांसफर करनेंगे बच्चा ट्रांसफर करने के बाद बच्चों की बेंक स्टेटमेंटों की रेक्वार्मेंट रहती है क्योंकि फॉइन् की से पासंदे नहीं होते तो क्रॉन immigration आपको उसमें भी service प्रवाइड कर सकती है if you have the problem for the funds, वो funds आप फिर कैसे शो करने हैं, तो हम आपको उसके भी different way वता सकते हैं, तो आपकी police clearance certificate कितना important है, when you are going to apply the visa from here, as well as ambassadors की appointment कैसे लेनी है, embassy interview में आप से क्या पूछ सकती है, आपका medical कितना important है, document की validity क्या है, जब आपने embassy में अपने सारे के सारे document लेकर जाने है, क्योंकि embassy में बच्चों को बहुत सारी problems भी face करनी पड़ती है, बच्चों की file sometimes summit नहीं हो पाती वहाँ पर due to lack of document, इन सब चीजों में crown immigration काफी technical है, तो अगर आपको किसी भी type की कोई problem है, Romania से related, जो कि एक shengen country बन चुका है, तो आप हमें भी संपर कर सकते हैं, जिन बच्चों के अभी तक results नहीं आए हैं, तो उनके जब भी results आते हैं, तो वो भी हम immediately बताएंगे, तो still भी आपकी जो destination study in Romania की है, general studies में जाना है, हमारे पास दो universities still open पड़ी हुई है, तो उनमें आपको different different type के programs मल सकते हैं, आप हमें अपनी profile भेजें, profile चेक करने के बाब बता देंगे कि आप उन universities के लिए eligible हैं, जर नहीं हैं, अगर आप eligible नहीं होंगे, तो हम आपको straight forward बता कर बता देंगे कि आप due to that reason eligible नहीं हैं, तो आप हमारी service online by sitting anywhere भी ले सकते हैं, तो अभी depend आपके उपर है, कि आपने अपना जो case है, कौन से consultant के तुरूब process करना है, हम Romania में ही इतने expert नहीं हैं, हम Schengen की 29 countries जैसे मैं मैं Romania के बार में बता रहा हूँ, इसी तरीके से हमें उन countries का भी knowledge है, हर एक countries related हमारे channel के उपर playlist हैं बनी हुई हैं, तो वहाँ जाकर हमारे different countries related videos वाच कर सकते हैं, तो लासी मेरी यही request है, कि अगर आपको जे मेरी वीडियो चलिए इसको like it, share करना ना भी, thank you.